हेलो दोस्तो स्वागत है आपका हमारे यूटूब चैनल सरकारी नोकरी डेली पोस्ट में दोस्तो आज की स्वीडियो में हम बात करने वाले हैं जो मेडिकल कॉलेज अंबिकापूर के द्वारा जो वेकेंसी निकाली गई थी उनमें payment के माध्यम से आपको कैसे करना है यानि कि payment आपको कैसे करना है online या offline इसकी पूरी जंकारी स्वीडियो में cover करेंगे जैसे कि अगर आप online के माध्यम से करते हैं तो आप phone पे, google पे या net banking के माध्यम से आप उनके खाते पर जमा कर सकते हैं इसके अलावा अगर आप offline के माध्यम से करते हैं तो आप किसी भी bank में जाकर उनका जो SBI का खाता है उनमें आपको जमा पर्ची के माध्यम से जिस category के आप अंधर गताते होंगे उनके अधार पर आपको payment जमा करना होगा तो दोस्तों आज के studio में मैं आपको phone pay के माध्यम से step by step बताऊंगा कि कैसे आपको online payment करना होगा जैसे ही आप phone pay में आएंगे तो वहाँ पर आपको to bank and UPI ID का एक option दिखाई देगा वहाँ पर जैसे ही click करेंगे तो यहाँ पर आपको एक plus symbol दिखाई देगा इसी में आपको click करना होगा इसमें click करने के बाद यह banks यूज करने के लिए देता है कि किस bank में आपको जमा करना होगा तो वहाँ पर उनके द्वारा SBI का खाता दिया गया है तो हम लोग उसमें payment करेंगे तो यहाँ पर देखे account number और यहाँ पर IFSC code note required यानि कि आपको IFSC code भरना ज़रूरी नहीं है इसके बाद आपको next button पर click करना होगा next button पर जैसे ही आप click करेंगे तो उनके द्वारा जिनके खाते में वहाँ पर जमा होगा तो उसका पूरा detail यहाँ पर आपको दिखाए देगा जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हैं Dean government medical college अंभिकापूर यहाँ पर आपको account holder का नाम दिखाए देगा यहाँ पर nickname का option भी दिया गया है अगर आप चाहो तो भर सकते हैं तो नहीं भी कर सकते हैं इसके बाद आपको proceed to pay पर click करना होगा मैंने यहाँ पर बहुत सारा payment किया था तो उसका list दिखाए देगा आपको जैसे कि मैं OBC category के अंतरगर्द आवधन करना चाहरा हूँ तो यहाँ पर मुझे 300 रुपे का सुल्क भुक्तान करना होगा तो यहाँ पर दिखे जैसे आप payment पर click करेंगे तो यहाँ पर processing payment of 300 रुपे दिखाए देगा आपको यह दिखे और successful हो गया आपको remind me later करके आपको view detail पर आप जाकर देख सकते हैं यह दिन government medical college के नाम पर payment हो चुका है इसके बाद आप यहाँ पर share receipt में जाके किसी को भी share कर सकते हैं यहाँ पर payment successful का जो receipt होगा उसे आपको print out कराकर आवधन पत्र के साथ attach करके आपको इनके कारयाले पर जमा करना होगा जनकारी अच्छी लगी हो तो like करेगा और इस तरह की जनकारी पाने के लिए चैनल को subscribe करना बिल्कुल भी मद भूलेगा जब भी मैं अपने चैनल पर वीडियो अपलोड करूँ तो सबसे पहले इसकी notification आपको मिलेगे और समय रहते हैं आप आवधन कर पाएंगे तो चलिए मिलते हैं नेश्ट वीडियो में तब तक के लिए जय हिन जय भारत